मुख्यमंत्री अशोग गहलोत राजनिती के सबसे बड़े जादूगर माने जाते हैं लेकिन कहते हैं कि हर किसी को किसी के साथ की जर्रत होती है और मुख्यमंत्री अशोग गहलोत के सबसे बड़े ट्रबल शूटर है RTDC चेयर्मेन धर्मेंदर राठोड जब भी भी मुख्यमंत्री अशोग गहलोत किसी मुसीवत में पस्ते हुए नजर आते हैं तो सबसे पहला नाम आता है धर्मेंदर राठोड का जोड़ तोड की राजनिती में सबसे उपर शुमार धर्मेंदर राठोड इस समय जोड तोड की राजनिती में ऐसे उलज गए हैं कि उनका टिकेट मिलने का सपना अब खटाई में पड़ गया है धर्मेंदर राठोड अजमेर उत्तर से टिकेट की दावेदारी पेश कर रहे हैं और उमीद ये की जा रही थी कि धर्मेंदर राठोड जो मुख्यमंद्री अशोग गहलोत के करीब ही हैं उनको टिकेट मिल भी जाएगा लेकिन एक राठोड दूसरे राठोड पर भारी पड़ चुका है धर्मेंदर राठोड की सिफारिश पर सरकार की ओर से राठोड के सदस्यों की निक्तियों की गई और केसरी सिंग राठोड को उसमें जगे दी गई RPSC के सदस्यों की रूप में जगे मिलने के साथ ही केसरी सिंग राठोड का एक वीडियो वाइरल होता है जिसमें जातिगत टिपनिया की जाते ये वीडियो काफी चर्चा में रहा शोशल मीडिया पर केसर सिंग राठोड के स्तिफे की मांग लगातार तेज होने लगी तो कई समाजों के लोगों ने भी मुख्यमंत्री अशोग गैलोट से इसकी शिकायद और आखिरकार मुख्यमंत्री अशोग गैलोद को केसर सिंग राठोड की खिलाप बोलना ही पड़ा और ये मानना पड़ा कि हमसे गल्ती हो गई अब बात करते हैं केसर सिंग राठोड और धर्मेंदर राठोड के कनेक्शन की जी हाँ करनल केसर सिंग राठोड की सिफारिश धर्मेंदर राठोड के द्वारा की गई और उनी की सिफारिश के आदार पर सरकार की ओर से RPSC के सदस्य के रूप में केसर सिंग राठोड को जगे दी गई केसर सिंग राठोड 9 अक्टूबर को RPSC पहुंसते हैं अपना पत बाहर ग्रेंड करते हैं इसी बीच उनका जो वीडियो था वो काफी चर्चाओं में आ गया था सरकार तक बात पहुंच चके दी यूवा बेरोजगारों में अकरोश था हर समाज जो था वो इसका विरोध कर रहा था 10 अक्टूबर को केसर सिंग राठोड किसी से बात करते हैं और अपना फोन स्विच ओफ कर लेते हैं और उसके बाद से वो अग्यातवास में चले जाते हैं लगबग 5 दिन बीचने के बाद भी केसर सिंग राठोड का कोई अता पता नहीं है धर्मेंदर राठोड जो चुनावी साल में पूरे जोर शोर से अजमेर से तैयारी कर रहे थे अब वो तैयारी ना करते हुए केसर सिंग राठोड को तलाशने में लगे हुए हैं मुख्यमंत्री अशोग घहलोद ने करनल केसर सिंग राठोड को तलाश करने की जिम्मेदारी धर्मेंदर राठोड को दी है और धर्मेंदर राठोड इस समय अजमेर को छोड़ते हुए केसर सिंग राठोड की तलाश में चुटे हुए हैं पिछले चार दिन से ना वो कोई मीटिंग ले रहे हैं, ना कोई परचार कर रहे हैं, और ना किसी कार्यकरता से मिल रहे हैं। अब बात कर लेते हैं केसर सिंग राठूर। देखिए, RPSC सदस्य उनको बनाया गया है। जब तक वो खुद इस्तीफा नहीं देते हैं, तब तक उनको हटाया नहीं जा सकता। समयधानिक द्रश्टी से अगर बात की जाये तो उनको हटाने की जो प्रिक्रिया है वह काफी पेचीदगियों से भरी हुई है। जो फाइल चलाई जाएगी वो राष्ट्रपती तक जाएगी और राष्ट्रपती की सहमती के बाद ही उनको उनको पत से अटाये जा सकता है। इसका एक ताजा उधारन बावुलाल कटा रहा है। पेपर लीग मामले में सारे सबूत आने के बाद उनकी रप्तारी के बाद इसके साथ ही इनी से उनकी पूस्ताज के बाद भी आज तक उनको पत से नहीं अटाये गया है। जिसकी वजह यह जटिल प्रिक्रिया है। या तो सदस्य खुद अपनी चीज से इस्तिफा दे या उनको हटाना है तो उस जटिल प्रिक्रिया से होकर गुजरना होगा जो पूरी होने में काफी वक्त लगता है और इसका ताजा उधारन बावुलाल कटा रहा है। और उसके बाद मुख्यमंत्री अशोग गहलोत की जो गलती स्विकार करना है वह इस मामले को तूल दे चुका है। इसके साथ ही विपक्ष के हाथ में एक दूदारी हतियार भी उन्होंने पकड़ा दिया है जो वो लगातार सरकार पर उससे वार किया जा रहा है। ऐसे में केसर सिंग राठोड जो अग्यादवास में है उनका पदा नहीं चल रहा है। इसके साथ ही धर्मेंदर राठोड जो उनकी तलाश में जुटे हुए है। मुखे मंतरी अशोग गहलोद का सुविकार करना कि केसर सिंग राठोड की सदस्यता को लेकर जो उनका फैसला था वो गलत है। ऐसे में आप देखना होगा कि प्रदेश की इस उठापटक की राजनिती में क्या धर्मेंदर राठोड एक बार फिर से मुखे मंतरी अशोग गहलोद के लिए ट्रबल शूटर शाबित होंगे या इस बार धर्मेंदर राठोड का दाव उल्टा उन पर ही पड़ गया है। आप देख रहे हैं दनगरी न्यूज, मैं हूँ ललेट पर्द।